एल्जेब्रिक इवेंट क्या होता है, इसे कैसे यूज करते हैं probability के अंदर, क्या रोल है इसका, ये सारे क्वेश्चन का जवाब आज के इस वीडियो के जरिए मैं आपको देने आ रहा हूं। मैं गौरव प्रजापत आप सभी का स्वागत करता हूं डब्ल्यूएसक्यूबी स्कूल के अंदर, जहां पे आज हम बात करेंगे एल्जेब्रिक इवेंट के बारे में कि एल्जेब्रिक इवेंट क्या होता है। देखिए, एल्जेब्रिक इवेंट के बारे में पढ़ने से पहले मैं यहां पे जो चीज आपको बताऊंगा वो आप पहले भी पढ़ चुके हैं। आपने सेट चैप्टर पढ़ा होगा, उस सेट चैप्टर के अंदर वो सारी चीजें पढ़ चुके हैं। तो बस इनका probability में क्या रोल होगा वो हम यहां पर आज हम देखने वाले हैं। लेकिन वो इवेंट कैसे कैसे होते हैं वो भी हम देखेंगे, लेकिन आपको मैं थोड़ा सा कनेक्ट करवाऊंगा किससे, सेट से कराऊंगा कि सेट के अंदर भी हमने ये सारी चीजें पढ़ी थी। अब देखिए, एल्जेब्रिक इवेंट के अंदर क्या क्या होता है। तो एल्जेब्रिक इवेंट के अंदर आप इंटरसेक्शन को पढ़ते हैं, आप यूनियन को पढ़ते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट को पढ़ते हैं। ये सारे जो इवेंट्स होते हैं वो हमारे इवेंट क्या कहलाते हैं, एल्जेब्रिक इवेंट कहलाते हैं। अब ये एल्जेब्रिक इवेंट क्यों कहलाते हैं? जैसे मैं मान लेता हूं हमारे पास एक इवेंट है, एक दूसरा इवेंट है, इन दोनों इवेंट के बीच में मुझे कुछ रिलेशन देखना है, तो उसके लिए एल्जेब्रिक इवेंट आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहता है। उसे आप बहुत अच्छे आसानी तरीके से देख सकते हैं। देखिए, पहला हमारे पास है कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट कब बोलते हैं? A dash is called the complementary event to the A. A dash को हम क्या बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट ऑफ ए बोलते हैं, और it's also called the not A. देखिए, ये जो नॉट ए लिखा हुआ है, यहीं से हमारी डेफिनेशन क्लियर हो जाती है कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट की, कि जैसे हमारा एक, एक इवेंट है, जैसे एक सैंपल स्पेस है, उस सैंपल स्पेस में बहुत सारे केसेस हैं, लेकिन उसमें से मैंने बोला कि इवेंट ए कुछ इस तरह से होता है, उसके अंदर कुछ कंडीशंस है वो आपको फॉलो करती है, तो आप इवेंट ए को फॉलो करते हैं। और मैंने बोला कि इसके अलावा जो बाकी बच गई कंडीशंस है हमारी, जो बाकी बच गई हमारे पास यहां पर स्पेस है, सैंपल स्पेस है, वो हमारे पास क्या कहलाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट कहलाएगा, जिसे हम ए डैश से बोलते हैं और नॉट ए से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको एक छोटे से एग्जांपल से समझेंगे तो और ज्यादा आपके लिए क्लियर हो जाएगा। जैसे वापस वही हमारे पास एक रुपए का एक कॉइन है, एक दो रुपए का एक कॉइन है, इस दोनों कॉइन को मैं एक साथ टॉस करता हूं। मैंने टॉस किया, टॉस करने के बाद मेरे कुछ सैंपल स्पेस निकल के आए। उन सैंपल स्पेस को हम इस तरह से बोलेंगे कि ये हेड हेड होगा, हेड टेल होगा, टेल हेड होगा और टेल टेल होगा। अब मैंने यहां पे बोला आपसे कि इसमें से मुझे वो कंडीशन निकाल के दीजिए जहां पे आपके पास क्या बचेगा, यहां पर दो हेड होने चाहिए। आपके पास क्या होने चाहिए, दो हेड होने चाहिए। तो आपने बोला एक इवेंट ई है, उसका अकरेंस होना है, अकरेंस होना है किसको है ना होना है, आपके पास डबल एच को होना है। ये हमारे पास आ चुका है।
अब मैंने बोला इसका कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या होगा, तो आपने बोला बिल्कुल हम इसके कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट को निकालेंगे, ई डैश से रिप्रेजेंट करेंगे, उसे किससे रिप्रेजेंट करेंगे, ई डैश को। मतलब ए आपका इवेंट है, उसमें से ए डैश आपके पास क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट कहलाएगा। क्या होगा यहां पर, नॉट ए, मतलब ए के अंदर वो घटना नहीं है, ए के अंदर वो इवेंट नहीं है। तो हमने बोला कि यहां पे जो ई जो हो चुका है इसे आप छोड़ दीजिए, बाकी बचे जो आपके पास कंडीशंस है जो आपके आपके सैंपल स्पेस के अंदर प्रेजेंट है वो हमारे लिए क्या कहलाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट कहलाएगा। तो इसे हम कैसे लिखेंगे जरा बात करें यहां पर, तो ये हमारे पास हो जाएंगे हेड टेल, टेल हेड और क्या होगा यहां पर टेल टेल। ये हमारे जो इवेंट बच गए ये हमारे पास क्या कहलाएंगे, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट कहलाएंगे। आई थिंक आपको ओवरऑल समझ में आ चुका होगा कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट किसे बोलते हैं। अब देखिए नेक्स्ट एल्जेब्रिक इवेंट की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट एल्जेब्रिक इवेंट है आपके पास यहां पर द इवेंट ए और बी। ए और बी का मतलब यहां पर होता है ए यूनियन बी, मतलब एक ऐसी कंडीशन जो ए में भी है और बी में भी है और उन दोनों का मिक्सिंग करना है हमें यहां पर, तो वो हमारे लिए क्या कहलाएगी, यूनियन कहलाएगी। और एक ऐसी इवेंट जो ए में भी है और बी में भी है, वो कॉमन पार्ट को बाहर निकाल के लेके आना हमारे लिए क्या कहलाएगा, इंटरसेक्शन कहलाएगा। नेक्स्ट हमारे पास वही होने वाला है, लेकिन अभी हम बात करते हैं ए और बी के बारे में बात करें तो ए और बी आपके पास क्या कहलाता है, यूनियन कहलाता है। देखिए क्या लिखा है, व्हेन अ सेट ए और B, set A and B are the two event associate with the sample space, then A union B is the event either A और बी बोथ। मतलब ए और बी आपके पास जब बोथ दोनों मिलके आपको इवेंट बनाते हैं देन आपके पास ये क्या कहलाते हैं, ए और बी कहलाते हैं। This event A union B is also called the A और बी। अब देखिए क्या मतलब निकली, क्या कहानी निकली, अभी भी नहीं समझ में आया। चलिए थोड़ा वापस आते हैं, यहाँ पर आ जाइए। यहाँ पर मैं क्या करता हूं, एक सैंपल स्पेस बनाता हूं। चलिए सैंपल स्पेस बनाते हैं। सैंपल स्पेस आपके पास कुछ इस तरह से होगा। जस्ट मैं बोलता हूं यहां पर ये सैंपल स्पेस है जिसके अंदर वन टू थ्री, फिर आके आ गया four five six seven eight nine और ये हो गया टेन। ये आपका सैंपल स्पेस है। मैंने बोला एक आपका इवेंट है ए, जो इवेंट आपको बोलता है कि वो नंबर निकाल दीजिए जो आपके पास क्या है, टू से डिविजिबल है। चलिए टू से डिविजिबल नंबर आपने निकाला, यहां पर टू आ गया और आपके पास फोर आ गया, फिर सिक्स आ गया एंड आपके पास क्या आएगा यहां पर एट आएगा और क्या आएगा, टेन आएगा। ये हमारा एक इवेंट है जिसके अंदर हमने टू की टेबल बना ली। दूसरा मैंने यहां पे बोला बी, बी मतलब वो इवेंट जो कि आपके पास क्या है, थ्री से डिविजिबल है। चलिए थ्री से डिविजिबल आपने निकाला, थ्री निकाला, सिक्स निकाला, नाइन निकाला, और कोई है क्या बीच में, नहीं निकाला।
राइट। अब मैंने आपसे बोला कि इसके अंदर ए और बी इवेंट कैसे आप निकालेंगे। ए और बी इवेंट निकालना है आपको, इसका मतलब क्या हो गया, ए यूनियन बी आपको निकालना है। क्या निकालना है, ए यूनियन बी आपको निकालना है। तो ए यूनियन बी को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, यहां पे रिप्रेजेंट करेंगे। देखिए टू फोर, टू के बाद आप थ्री को भी ले सकते हैं। तो देखिए यहां पर टू थ्री, फिर आपके पास हो गया फोर, फोर के बाद देखिए नीचे आपका सिक्स है, ऊपर भी आपके पास सिक्स है, तो मैं लूंगा सिक्स। देन उसके बाद देखिए नीचे नाइन एट टेन, तो ये सब ले लेंगे। तो ये हो गया नाइन एट और आपके पास हो गया यहां पर टेन। तो इस तरह से हम क्या निकालते हैं, ए यूनियन बी को निकालते हैं या ए और बी को निकालते हैं। अब देखिए जब हम सेट चैप्टर के बारे में डिस्कस कर रहे थे तो सेट चैप्टर के अंदर यदि मैं बात करूं, अच्छा इसको रहने देते हैं, ये बहुत अच्छी चीज है यहां पर। सेट चैप्टर के अंदर मैं बात करूं यहां पर, तो सेट चैप्टर के अंदर ये जो ए यूनियन बी है ना, इसको हमने कुछ इस तरह से देखा था। किस तरह से देखा जरा बात करें तो मैंने बोला कि हमारे पास एक इवेंट ए है। मैंने क्या बोला, हमारे पास एक इवेंट ए है जो कि आपके पास कुछ इस तरह से आ रहा है, राइट। आपके पास दूसरा इवेंट बी है, राइट, दूसरा इवेंट बी है जो कि आपके पास क्या आ रहा है, कुछ इस तरह से आ रहा है। अच्छा देखिए ये कुछ ज्यादा हो गया यहाँ पर, इसको थोड़ा छोटा करते हैं, ये कर लेते हैं, राइट। ये आपके पास है। अब इसमें मैंने ये किसको दिया यहाँ पर प्रेफरेंस, ये ए को दिया है, ये किसको दिया है, बी को दिया है, और ये मेरा पूरा का पूरा क्या है, सैंपल स्पेस है। आप इस तरह से देख सकते हैं, ये जो पूरा का पूरा, ये जो बाहर मैंने आपको बाउंड्री बनाई है रेक्टेंगल से, ये मेरा कंप्लीटली क्या है, सैंपल स्पेस है। और ए जो इवेंट है वो हमारा ये है, बी इवेंट ये है। अब मैंने आपसे बोला ए यूनियन बी मतलब ए और बी। ए और बी का मतलब क्या हुआ, इसके अंदर मैंने ए को कवर अप किया, ये ए पूरा मेरा कवर अप होगा, ए इंटरसेक्शन जो बी है वो भी आपका कवर अप होगा, एंड ये जो बचा हुआ सब हिस्सा है ये भी कवर अप होगा। मतलब क्या करेंगे, आप इस बाउंड्री से चलना स्टार्ट करेंगे और वापस इस बाउंड्री पर आएंगे और वापस राउंड होते हुए इस बाउंड्री पर आ जाएंगे। इसके बीच में जो भी हमारे पास आते हैं वो सब आपके पास क्या कहलाएंगे, यहां पर ए और बी कहलाएंगे। क्लियर? तो इसको और देखते हैं, और देखिए मैं इसको नंबर से रिप्रेजेंट करके बताऊं आपको थोड़ा यहां पर, तो नंबर से आप कुछ इस तरह से भी देख सकते हैं। जस्ट लाइक देखिएगा यहां पर, मैं पहले इसको ये ए स्पेस बी बना लेता हूं। देन अब देखिए इसके अंदर नंबर से कैसे लिखेंगे, तो मैंने बोला ए इवेंट क्या है, two four six eight ten, two four six eight ten है। चलिए इसके अंदर लिखता हूं, देखिए ये हो गया टू, देन ये हो गया फोर, देन ये हो गया आपका सिक्स, फिर आपके पास हो गया एट और ये आपके पास हो गया टेन। देन अब हम बात करेंगे बी के बारे में। अच्छा मैंने इसको क्या बनाया यहां पर, इसको मैंने ए घोषित कर दिया, ए नाम दे दिया मैंने इसको। देन बी की बारी करते हैं, तो ये हमारे पास हो गया बी।
बी के अंदर क्या आएगा, थ्री आएगा, सिक्स आएगा, नाइन आएगा। तो ये लीजिए थ्री आ गया, सिक्स आपके पास है ही है, नाइन भी मैंने यहां पर इंट्रोड्यूस करवा दिया। क्लियर। अब आप बोलेंगे सर बाकी के, बाकी के है ना यहां पर क्या क्या बच गया आपके पास, यहां पर वन रह गया, ये लीजिए वन डाल दिया मैंने यहाँ पे। उसके बाद टू आ गया आपके पास, थ्री आ गया, फोर आ गया, फाइव रह गया ना बेचारा, तो फाइव को भी डाल देते हैं, यहां कहीं डाल देते हैं, ये लीजिए फाइव यहां डाल देते हैं। उसके बाद सिक्स आ गया, बिल्कुल आ गया। सेवन की बारी, क्या सेवन आया क्या? नहीं आया। चलिए सेवन को डाल देते हैं यहाँ पर। एट आ गया, बिल्कुल आ गया, नाइन आ गया, टेन आ गया। तो ये कुछ इस तरह से। अब मैंने बोला ए यूनियन बी या फिर ए और बी, तो ये आपका देखिए three nine six two eight four ten, ये सब कुछ कंप्लीटली आपका ए और बी बनाएगा। आई थिंक क्लियर हो गया होगा आपको यहां पर। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहां पर A and B. A and B, देखिए मैं ये एंड और क्यों बता रहा हूं, यूनियन इंटरसेक्शन क्यों नहीं बता रहा, क्योंकि probability के अंदर आपको जो यहां पे क्वेश्चन मिलेंगे या आपको यहां पे आपके क्वेश्चन इनपुट किए जाएंगे या कंडीशंस बोली जाएगी, उसके अंदर आपको एंड और नॉट इस तरह के सेंटेंस मिलेंगे। तो उन सेंटेंस के अंदर हम कब इंटरसेक्शन लगाएंगे, कब आपका यूनियन लगाएंगे, ये कैसे पता चलेगा? तो ये इससे पता चलेगा, ए एंड से, ए और से, राइट, इन सारी चीजों से आपको पता चलने वाला है। तो अब बात करते हैं ए एंड बी के बारे में कि ए और एंड बी कैसे निकाल जाते हैं। तो we know that the intersection is the two set A intersection B is the set of those element which are the common of the both A and B, is which is belong to A and B। मतलब आपके पास क्या होगा, वो कॉमन पॉइंट जो ए में भी हो और बी में भी हो, उसे हम क्या बोलते हैं, ए एंड बी। जैसे कि मैं इसी क्वेश्चन के ऊपर पूछता हूं, इसी क्वेश्चन के अंदर मैं आपको क्वेश्चन आउटपुट करता हूं, मैं बोलता हूं इसके अंदर कॉमन पार्ट क्या है। तो आपने बोला ये जो सिक्स है ये हमारा कॉमन पार्ट है, ये हमारे पास क्या कहलाएगा, ए इंटरसेक्शन बी कहलाएगा। मतलब इसका रिजल्ट क्या आएगा, सिक्स आएगा। तो हमारे पास इसका रिजल्ट मैं आपसे पूछूं तो क्या आएगा, सिक्स आपका रिजल्ट आएगा। आई थिंक आपको ओवरऑल समझ में आया होगा क्या कहते हैं ए एंड बी। अब देखिए नेक्स्ट हमारा अलजेब्रिक इवेंट है ए बट नॉट बी, मतलब ए तो होना चाहिए बट नॉट बी आपको मिलना चाहिए। तो इसे हम कैसे लिखते हैं, we know that A minus B, A minus B से हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं। अब क्या लिखा है, A minus B is the set of this all the element which are A but not in B, A but not in B, those are the set of A minus B, many denoted by the A but not in B. अब देखिए कैसे दिखेंगे यहां पर, A माइनस बी से इसे रिप्रेजेंट करेंगे।
A intersection of B dash, A intersection of B dash से इसे क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे। ए इंटरसेक्शन बी डैश लिखा है। अच्छा देखिए बी डैश का मतलब क्या होता है? बी डैश का मतलब होता है आपके पास जो ओवरऑल कंडीशन है, मतलब आपका सैंपल स्टेट माइनस आपके पास क्या होता है, बी होता है, राइट। अब देखिए सैंपल स्टेट माइनस बी आपको करना है, तो देखिए सैंपल स्पेस के अंदर आपके पास क्या क्या घटना थी, जरा यहाँ पर बात करें तो वन था, टू था, थ्री था, फोर था, फाइव था, सिक्स था, सेवन, एट, नाइन और टेन, ये सारे आपके पास क्या थे, सैंपल स्पेस में थे। अब बी क्या थी, बी के अंदर मैंने बोला आपको यहाँ पर थ्री सिक्स नाइन, क्या बोला मैंने यहाँ पर थ्री सिक्स नाइन, तो ये आपके पास हो गया सैंपल स्पेस। देन बी की बात करते हैं यहाँ पर, तो आपके पास क्या आएगा थ्री सिक्स नाइन आपके पास निकल के आ गया है। अब मैंने बोला बी डैश, क्या बोला आपसे यहाँ पर बी डैश बोला, इसका मतलब आपके पास क्या हो गया, बाकी बची हुई सब कुछ, जैसे वन हो गया, टू हो गया, थ्री तो आपका चला गया यहाँ पर, फोर हो गया, फाइव हो गया, सिक्स आपके पास यहाँ पर चला गया, उसके बाद आपके पास क्या रह गया यहाँ पर सेवन हो गया, एट हो गया, नाइन चला गया, टेन रह गया, ये आपके पास बी डैश आ गया। अब इसे क्या करना है, ए से इंटरसेक्शन करवाना है। अच्छा देखिए ए में क्या क्या पड़ा है जरा बात करें तो ए के अंदर है टू, फोर, सिक्स, एट और उसके बाद हो गया ten, two four six eight ten है। अब इन दोनों का क्या कराएं हम, इंटरसेक्शन कराएं। इंटरसेक्शन कराने पर देखिए कॉमन पॉइंट क्या क्या निकल रहा है, एक तो आपके पास टू टू निकल रहा है, क्या निकल रहा है टू टू। तो आप क्या बोलेंगे ए माइनस बी के अंदर कि आपके पास एक तो आएगा टू, एक क्या आएगा आपके पास टू आएगा, दूसरा कॉमन पॉइंट कितना है फोर है, तो लीजिए फोर आ गया आपके पास यहां पर। तीसरा कॉमन पॉइंट क्या है एट है, एट आ गया यहां पर, फिर आपके पास टेन आ गया। इसका मतलब क्या हो गया यहां पर, ए तो है बट बी डैश नहीं है, बी नहीं है, ए तो है बट बी इसके अंदर नहीं है। देखिए टू फोर सिक्स एट आपके पास था, देखिए मैं आपको खुला बताता हूं यहां पर हो क्या रहा है, यहां पर ओवरऑल क्या हो रहा है यहां पर कि देखिए ए के अंदर क्या था टू फोर सिक्स एट टेन था, बी के अंदर क्या था थ्री सिक्स नाइन था। इसमें से जो कॉमन पार्ट दोनों का निकल रहा था, इन दोनों में से जो कॉमन पार्ट निकल रहा था, कॉमन पार्ट क्या निकल रहा था जरा बात करें तो आपका सिक्स और सिक्स, उसको आप हटा दो, उसको क्या करो हटा दो, फिर बच गया जो हमारे पास ए होता है वो आपके पास क्या कहलाएगा ए माइनस बी कहलाएगा, राइट। उसे हम क्या बोलेंगे ए माइनस बी बोलेंगे, या फिर A intersection B dash B हम इसे बोल सकते हैं। तो ओवरऑल आपको समझ में आया होगा, विद एग्जांपल मैंने आपको यहां पे समझाया है, क्लियर करवाया है कि किस तरह से आप यहां पर A but not a B बोल सकते हैं। आई थिंक आपको ओवरऑल समझ में आ चुका होगा। तो देखिए हमने आज क्या स्टडी किया, देखिए मैं एक बार फिर से रिवर्ट बैक करता हूं। यहाँ पर एल्जेब्रिक इवेंट के बारे में समझा था जो कि हमारे पास सेट से रिलेटेड है। इसके अंदर सबसे पहले हमने देखा यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट वो इवेंट कहलाते हैं जैसे आपके पास कोई सैंपल स्पेस हो रहा है, उस सैंपल स्पेस के अंदर आपने ए इवेंट बनाया, ए को हटा दो, पीछे बच गया जो इवेंट आपके पास बचेगा तो आपके पास क्या बचेगा, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट बचेगा। देन नेक्स्ट हमारे पास होता है ए और बी। ये बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं, इनको ध्यान रखना होता है क्योंकि एग्जाम के अंदर इन्हीं के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं।
ए और बी का मतलब क्या है आपके पास यहाँ पर, ए का भी सैंपल स्पेस, बी का भी सैंपल स्पेस, दोनों को लेके आओ और वो आपके पास क्या बनेगा यहाँ पर, ए और बी बनेगा। देन नेक्स्ट आपके पास क्या बना, A and B. A and B का मतलब क्या हो गया, ए का सैंपल स्पेस और बी का सैंपल स्पेस, दोनों में से कॉमन चीज उठा के लेके आओ तो आपके पास क्या बनेगा, ए एंड बी बनेगा। ए चाहिए, ए चाहिए बट बी नहीं चाहिए, बट बी नहीं चाहिए, मतलब ए के सैंपल स्पेस में बी का कोई भी एलिमेंट आपको दिखता है तो उसे आप क्या करो, बाहर निकाल के लेके आ जाओ, तो हमें क्या चाहिए यहां पर, A but not B. Clear समझ आया? इसको बेसिक्स लैंग्वेज में बोलूं, ए का आपके पास कोई इवेंट हो रहा है और बी का इवेंट हो रहा है, बी का इवेंट यदि ए के अंदर आपके पास पड़ा है तो उसे बाहर निकाल के लेके आ जाओ, तो बच गया जो पीछे ए है वो आपके पास क्या चाहिए, क्या मिलेगा आपको, ए माइनस बी मिलेगा। वो आपके पास क्या मिलेगा, ए माइनस बी मिलेगा। आई थिंक आपको ओवरऑल समझ में आया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जहां पे हम पढ़ेंगे म्यूचुअली एग्जीक्यूटिव इवेंट्स के बारे में कि क्या होता है यहां पर, और इन सारी चीजों के बारे में और भी मजेदार चीजों के बारे में बात करेंगे, probability के बारे में बात करेंगे, इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। तब तक आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। Till then, good bye.